तो इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड क्लास 7 प्रश्नावली 3.2 का क्वेश्चन नंबर 2 से इस वीडियो में देखेंगे लास्ट तक। तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए बिना समय के हम करते वीडियो को शुरू। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कह रहा है क्वेश्चन नंबर 2, फर्स्ट नंबर बना दिए हैं पिछला वीडियो में। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए। तो देखिए 2 नंबर कह रहा है किसी वर्ग की भुजा 2.3 मीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो चलिए हम इनको कॉपी में देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा नंबर दिया हुआ है वर्ग, लिखेंगे यहाँ पे वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे कितना दिया हुआ है दो दशमलव, आप अपना बुक रखिए आगे में और समझिए यहाँ से तीन मीटर, दो दशमलव तीन मीटर दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या कह रहा था, वर्ग की क्षेत्रफल निकालने के लिए कह रहा था। तो यहाँ पे लिखेंगे हम वर्ग की क्षेत्रफल, वर्ग की क्षेत्रफल, वर्ग की क्षेत्रफल बराबर फार्मूला आता है दोस्तों, यहाँ पे सूत्र आता है इनका, भुजा स्क्वायर। ये क्या है फार्मूला है, इनको याद रखना पड़ेगा आपको दोस्तों, ये है सूत्र है। तो हम इनको लिखेंगे यहाँ पे देखिए भुजा स्क्वायर होता है, तो भुजा देखिए यहाँ पे दिया हुआ है वर्ग की भुजा कितना दिया है 2.3 मीटर। तो हम क्या करेंगे इनको भुजा स्क्वायर में लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 2.3 का क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा। ये क्या दिया है मीटर में दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे 2.3 का स्क्वायर है, इनको हम दो बार लिख सकते हैं इस प्रकार से। यहाँ पे 2.3 और गुने 2.3 इनको लिखिएगा। देखिए एक हो गया, ये दूसरा, दो बार है, इनमें स्क्वायर लगा है तो इसको हम हटाएं स्क्वायर से, तो इस प्रकार से लिखेंगे। और इनको मैंने आपको गुना करना सिखला दिया है पिछला वीडियो में, तो देख लीजिए दोस्तों हम इसमें आपको दिखा देते हैं गुना किस प्रकार से किया जाता है। तो यहाँ पे है 2.3 और गुने करना है कितना से, 2.3 से। तो इसमें गुना कीजिए 2.3 से, इसमें कीजिएगा 3 से 3 को कीजिएगा 3 दिया के 9 और 3 दूनी 6, और इसके बाद 3 दूनी के 6 और 2 दूनी 4, और इसमें लिखेंगे आप 9 6 6 12 के 2 हाथ में 1 4 1 5। अब इसमें दोस्तों इतना तो आ गया, लेकिन इसमें दशमलव कैसे लगा है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, इसमें यहाँ पे देख लीजिए नीचा दशमलव के बाद कितना आगे कितना संख्या है, एक संख्या है, तो लिखेंगे हम यहाँ पे 1 और प्लस, इसमें भी देख लीजिए इसी प्रकार से दशमलव के बाद कितना संख्या है, एक है, तो एक, तो एक और एक मिलकर के कितना हो गया, दो हो गया। तो इसी में क्या करेंगे हम दो दशमलव, यहाँ पे दो के संख्या के बाद दशमलव लगाएंगे। ये हो गया हमारा पहला संख्या और ये हो गया दूसरा संख्या। इसके बाद क्या करेंगे हम दशमलव लगाएंगे। इसमें हो रहा है 5.29, तो यहाँ पे लिखेंगे बराबर में 5.29, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। अब हम इसी प्रकार से देख लेते हैं।
देखिए दोस्तों तीसरा नंबर है थ्री।
नंबर कह रहा है किसी त्रिभुज का आधार एवं आधार पर शीर्षलंब की लंबाई क्या दिया हुआ है क्रमशः 2 सेमी और दूसरा दिया है सेमी यानी कि सेंटीमीटर, और दूसरा दिया हुआ है एवं 1.5 सेमी यानी कि सेंटीमीटर। तो कह रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। त्रिभुज का क्षेत्रफल इसमें भी क्या होता है फार्मूला लगेगा। तो चलिए हम इनको कॉपी में देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम तीसरा नंबर लिखेंगे, यहाँ पे हम तीसरा नंबर लिखेंगे, क्या दिया हुआ है तीसरा नंबर में दिया हुआ था हमारा त्रिभुज, त्रिभुज का, का या की लिखिए, त्रिभुज की आधार, त्रिभुज की आधार यहाँ पे लिखेंगे दो सेमी। इसमें देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे हम बुक में आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिया हुआ है बुक में दो सेमी। यहाँ पे देखिए क्या क्या दिया हुआ है, पहला आधार और दूसरा लंबाई दिया है। तो हम आधार लिखेंगे पहले, आधार कितना है दो सेमी, पहले वाले को आधार कहेंगे और दूसरे वाले को क्या कहेंगे, लंबाई। लंबाई कितना दिया है वन दशमलव पाँच सेमी। चलिए हम इनको लिख लेते हैं। अब लिखेंगे इसी प्रकार से त्रिभुज की, त्रिभुज की लंबाई लिख, आधार लिख दिए हैं। इसके बाद लिखेंगे लंबाई कितना दिया हुआ है एक दशमलव पाँच सेमी। और किसके, इसके बाद क्या क्या रहा था निकालने के लिए दोस्तों, इसके बाद कह रहा है त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए। तो यहाँ पे लिखेंगे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल फॉर्मूला आता है इनका वन बाय टू और गुने, इंटू कह सकते हैं इनको, वन बाय टू गुने। इसमें देखिए सबसे ऊपर में क्या है आधार, तो लिखेंगे आधार, यहाँ पे जो चीज़ दिया रहे वही लिखना रहता है यहाँ पे आधार और गुने। इसके बाद नीचे क्या है लंबाई निकालना है, तो लिखेंगे यहाँ पे लंबाई, लंबाई। तो अभी हम इनको करेंगे तो वन बाय टू और गुने आधार कितना दिया हुआ है, आधार को इंग्लिश में कहते हैं बेस। और यहाँ पे इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए दो आधार क्या दिया हुआ है दो, तो लिखेंगे दो और गुने लंबाई कितना दिया हुआ है, लंबाई दिया है एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच। अब देखिए इसमें यहाँ पे ये दो से दो कट रहा है, बटे में कुछ भी नहीं तो एक दे सकते हैं ना दशमलव के लिए समझने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये दो से दो कट रहा है, तो बच रहा है इसमें क्या, एक को गुना कीजिएगा इस तरह से एक ही होगा, तो डायरेक्ट क्या करेंगे हम, और ये क्या हो जाएगा सेमी। इसमें देखिए इसमें भी सेमी है सेंटीमीटर और इसमें भी सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से करेंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो इसमें लिखेंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे हो जाएगा, इसमें बच क्या गया है एक दशमलव पाँच, तो लिखेंगे एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। अब हम देख लेते हैं इसी प्रकार से नंबर दिया हुआ है सत्तर दशमलव पाँच रुपया प्रति मीटर।
दोस्तों यहाँ पे चौथा चौथा नंबर।
प्रति का मतलब होता है एक, याद रखिएगा प्रति का मतलब होता है एक। एक मीटर की दर से तीन दशमलव पाँच मीटर कपड़े का मूल्य क्या होगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक मीटर कपड़े का मूल्य कितना है सत्तर दशमलव पाँच रुपया। तो चलिए हम इनको कॉपी में देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे फोर्थ नंबर, यहाँ पे फोर्थ नंबर लिखेंगे एक मीटर मीटर कपड़े, कपड़े का मूल्य, मूल्य बराबर कितना दिया हुआ है सत्तर दशमलव पाँच रुपया, पाँच रुपया। तो यहाँ पे कितना कपड़े का मूल्य यहाँ पे पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है तीन दशमलव पाँच मीटर कपड़े का मूल्य, तो बराबर में कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए एक मीटर कपड़े का मूल्य कितना है, सत्तर दशमलव पाँच रुपया, पाँच रुपया। और गुना, गुना कितना करेंगे, इतना मीटर कपड़े का मूल्य निकालने के लिए कह रहा है, तो इतना मीटर से हम गुना कर देंगे, तीन दशमलव पाँच मीटर से क्या करेंगे, गुना करेंगे। अब इन दोनों को गुना कीजिए, इन दोनों को गुना कीजिएगा तो चलिए हम आप अपने स्क्रीन पे देख लीजिए, यहाँ पे गुना करके हम आपको दिखा देते हैं। तो इसको गुना कीजिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा दो दशम दो चार छः दशमलव सात पाँच रुपया, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। अब हम इसी प्रकार से देख लेते हैं फाइव नंबर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे पाँच नंबर कह रहा है एक मोटरसाइकिल एक लीटर पेट्रोल से पचपन दशमलव सात पाँच किलोमीटर जाती है, यदि तेल टंकी में दो दशमलव सात पाँच जीरो पेट्रोल हो तो उस गाड़ी का अधिकतम कितनी दूरी तय की जा सकती है। तो दोस्तों जिस प्रकार से हमने फोर्थ नंबर देखा है इसी प्रकार से फाइव नंबर भी देखेंगे। इसमें भी क्या करना था, एक प्रति मीटर था, लेकिन इसमें क्या है लीटर में है, एक लीटर। इसमें क्या था एक मीटर, एक मीटर का इतना रुपया था, इसमें एक मीटर का कितना है, एक लीटर का कितना है, इतना किलोमीटर जाती है। चलिए हम इनको देख लेते हैं अपने कॉपी में। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे लिखेंगे फाइव नंबर, फाइव नंबर दिया हुआ है कितना, लिखेंगे एक लीटर पेट्रोल, पेट्रोल में तय की गई दूरी, एक मीटर में कितना दूरी तय करती है, पचपन दशमलव सात पाँच क्या चीज़ में है, किलोमीटर में है, तो लिखेंगे किलोमीटर। तो यहाँ पे पूछ रहा था कितना से, इतना दो दशमलव सात पाँच जीरो इतना लीटर पेट्रोल में तय की गई कुल दूरी, यानी कि पूरा दूरी, पूरा दूरी इनका कितना हो जाएगा, पाँचवीं नंबर का पूरा दूरी कितना होगा, कुल दूरी यहाँ पे हो जाएगा, गुना करेंगे जिस प्रकार से हमने फोर्थ नंबर किया है सोल्व, यहाँ पहले लिखे हुए थे इसको और इसके बाद इसका गुना किए थे, इसी प्रकार से हम पहले लिखेंगे इसको पचपन दशमलव सात पाँच और गुना करेंगे कितना से, दो दशमलव सात पाँच जीरो से, दो दशमलव सात पाँच जीरो से। इनको अब गुना कीजिएगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे गुना करके देख लीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा दो चार छः यानी कि दो सौ छियालीस दशमलव सात पाँच रुपया। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक।